नमस्कार साथियों, कैसे हैं सब? दोस्तों, आज हम बात करेंगे how to payment for advance import material. जब हम दोस्तों import material की Advance Payment करते हैं तो बैंक वाले को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देते हैं, तो आज इस बात पर हम चर्चा करेंगे कि बैंक वाले को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है import material की Advance Payment के लिए। दोस्तों, इसके लिए Sales Contract जो कि एक्सपोर्टर देता है इंपोर्टर को, Sales Contract के बिहाफ पर भी आप Advance Payment करा सकते हैं या Proforma Invoice के बिहाफ पे भी आप Advance Payment करा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों बैंक की तरफ से आपको एक अनेक्जर मिलता है जिसका नाम होता है application for advance remittance against import, जो कि कंपनी के Letter Head पे हमें निकालना होता है और उस पर साइन एंड स्टैम्प करके जो कि बैंक में सबमिट कराना होता है Sales Contract के साथ। हाँ जी दोस्तों, तो हम बात कर रहे थे how to payment for advance import material. हम अपने import material की Advance Payment के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स बैंक वाले को देते हैं, तो दोस्तों Sales Contract या Proforma Invoice, और एक अनेक्जर मिलता है बैंक की तरफ से ही आपको, जो कि आपको अपनी कंपनी के Letter Head पे निकालना होता है और उस पर साइन एंड स्टैम्प करना होता है। ये दो चीज़ें आपको बैंक में सबमिट करानी होती हैं दोस्तों, उसके बिहाफ पर आप Advance import material की पेमेंट करा सकते हैं। दोस्तों जो अनेक्जर है जो बैंक की तरफ से मिलता है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि उसको किस किस तरीके से आपको भरना है। दोस्तों फॉर्म ओपन हो चुका है। सबसे पहले आप इसको अपनी कंपनी के Letter Head पे निकालेंगे। उसके बाद में इसमें आप ब्रांच भरेंगे, जो भी आपकी ब्रांच है बैंक की। उसके बाद में दोस्तों इसमें सबसे फर्स्ट कॉलम आ रहा है करेंसी एंड अमाउंट। इसमें आप करेंसी भरेंगे और अमाउंट भरेंगे जितना आप पेमेंट करा रहे हैं। उसके बाद में दोस्तों beneficiary name and address and country, इसमें ज-, जो आपका एक्सपोर्टर है जहां से आप इंपोर्ट कर रहे हैं माल, उसका आप इसमें बेनिफिशरी नेम भरेंगे, एड्रेस और कंट्री। उसके बाद में दोस्तों तीसरा कॉलम आ रहा है beneficiary bank name and address and SWIFT code. दोस्तों सबसे इम्पोर्ट जो कॉलम है यही है बेनिफिशरी बैंक नेम और एड्रेस एंड स्विफ्ट कोड। दोस्तों beneficiary bank name and address and SWIFT code ये आपको Sales Contract पे, Proforma Invoice पे, कमर्शियल इनवॉइस पे भी आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों बेनिफिशरी बैंक अकाउंट नंबर भरना होता है। उसके बाद में दोस्तों इसमें कुछ बैंक चार्ज होता है। अगर आप इसे खुद पे करेंगे तो अबर, अगर बेनिफिशरी अगर पेमेंट करेगा तो बी ई एन कर देंगे आप। दोस्तों उसके बाद में आता है डेबिट अथॉरिटी। दोस्तों डेबिट अथॉरिटी में आपको वह अकाउंट नंबर लिखना होगा जिस अकाउंट से आप पेमेंट कराना चाहते हैं। आप इसमें अपना current account number, E E F C account number डाल सकते हैं या कोई अदर आपका अकाउंट नंबर है वो भी आप डाल सकते हैं। दोस्तों इसमें आप अगर दो अकाउंटों से पेमेंट कराना चाहते हैं तो दोनों आप इसमें अकाउंट नंबर आप लिख सकते हैं।
हाँ जी दोस्तों, फिर नेक्स्ट जो पेज में हम इनवॉइस की डिटेल डालते हैं, नंबर एंड डेट, इसमें जो है इनवॉइस नंबर और डेट डलेगी। उसके बाद में जो भी टर्म है आपका Cif है तो Cif, F O B है तो एफ ओ बी आप इसमें डालेंगे। उसके बाद में करेंसी, जो भी आपकी डॉलर की करेंसी आप इसमें डाल सकते हैं। अमाउंट जो आप पेमेंट करा रहे हैं जितनी डॉलर की आप वो आप इसमें आप मेंशन करेंगे। उसके बाद में आप क्वांटिटी ऑफ गुड, जितनी क्वांटिटी आप इसमें क्वांटिटी मेंशन कर देंगे। डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड, यहाँ पे आप आइटम नेम लिख देंगे। एच एस एन कोड डालना है फिर आपको। Country of origin of goods, जिस कंट्री से आप माल ले रहे हैं आप यहाँ पे जो भी चाइना, लीबिया जो भी आप इसमें लिख सकते हो। और country from which good are consigned, यहाँ भी आप चाइना लिखेंगे अगर चाइना से माल ले रहे हो तो। मोड ऑफ शिपमेंट, एयर से है तो एयर लिखेंगे, सी है तो सी लिखेंगे आप इधर। डेट ऑफ शिपमेंट, जिस डेट को आप शिपमेंट आपको मिलने वाली है आप वो आइडिया से यहाँ पे आप शिपमेंट डेट डाल सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, ये है लास्ट का पेज। यहाँ पे आप सिग्नेचर, अपनी कंपनी का नाम और एड्रेस और आईसी कोड यहाँ पे आप डाल के साइन एंड स्टैम्प करके आप ये सबमिट करा सकते हैं बैंक में विद Sales Contract या Proforma Invoice के साथ।
दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर subscribe and like and comment करें।